हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है AEC plus के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और आज हम बात करने वाले हैं अपनी शंखनाद सीरीज के लेक्चर नंबर नाइन के बारे में। सीरीज में आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ जानकारी दे दूं कि जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस की क्लासेस आपको मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे में मिलती हैं। एक दिन आपको जनरल साइंस मिलेगा, उसके अगले दिन आपको जनरल अवेयरनेस मिलेगा। ऐसा ही आप मैकेनिकल आप देख पाएंगे तो आपको ट्यूसडे एंड सैटरडे को मैकेनिकल क्लासेस मिलती हैं। इसके अलावा सिविल इंजीनियरिंग क्लासेस आपको मंडे टू फ्राइडे देखने को मिलती हैं। सैटरडे और संडे जो है वो मैराथन क्लासेस के लिए रिजर्व रखा गया है, जहां पर लंबी लंबी क्लासेस ली जाएंगी, मैराथन क्लासेस यहां पर ली जाएंगी। सबसे पहली बात करते हैं पहले नंबर के क्वेश्चन पर कि क्या होगा ये पहला क्वेश्चन। तो आप देखें सैन, सैनोली बॉर्डर भारत और खालिस्तान के बीच एक पर, आ, प्रसिद्ध परागमन बिंदु है, है ना। कौन सा एक ट्रांजिट पॉइंट है, परागमन मतलब एक ट्रांजिट पॉइंट है। कौन से कौन से देश के बीच में, भारत के साथ कौन सा देश है, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान और भूटान। तो सैनोली बॉर्डर जो आप देखेंगे म्यांमार के साथ, तो आप देखें बाउंड्री म्यांमार के साथ हमारे कौन कौन से राज्य सीमा बता बनाते हैं, तो आप देखेंगे अरुणामामी, अरुणाचल, मणिपुर, मिजोरम और है ना नागालैंड, है ना। अरुणामामी, अरुणा, अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम ये बनाते हैं, तो ये तो नहीं है। पाकिस्तान के साथ कोई ऐसा ट्रांजिट पॉइंट अपन देख नहीं पाते और खासतौर से सैनौली बॉर्डर की जो बात करते हैं वो नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है, नेपाल है। नेपाल के साथ एक ट्रांजिट पॉइंट जो है जिसको आप क्या कहते हैं, सैनौली बॉर्डर के नाम से जाना जाता है। Option number B is the correct है। अगला, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला पर्वत श्रृंखला विश्व की दूसरी सबसे ऊंची श्रृंखला है, के टू जिसके नाम से आप जानते हैं। अगर आप देखें कि सबसे हाईएस्ट जो है वो माउंट एवरेस्ट है और सेकंड नंबर पर के टू आती है। माउंट एवरेस्ट नेपाल में है और ये पीओके के अंदर चली जाती है। अब ये हिमालय का हिस्सा नहीं है, ये ट्रांस हिमालय का पार्ट है। किसका पार्ट है? ट्रांस हिमालय का पार्ट है। और ट्रांस हिमालय के तीन हिस्से आपको देखने को मिलते हैं। कौन कौन से तीन हिस्से आप देख पाते हैं? ट्रांस हिमालय में एक हिस्सा होता है जिसको कहते हैं आ, काराकोरम, दूसरा है लद्दाख और तीसरा है ज़ांस्कर। सबसे उत्तरी जो है ये सबसे नॉर्थ में है, उसके बाद ये फर्स्ट नंबर पर आएगा अगर ऊपर से नीचे की बात करें, और है ना ये सबसे नॉर्थ में होगा, ये सबसे साउथ में होगा और ये मिडिल में आप देख पाएंगे अगर इन तीनों की अपन बात करते हैं। तो ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची चोटी काराकोरम जो है वहीं पर आप देख पाए, लद्दाख और ज़ांस्कर तो अपने यहां पर है। ट्रांस हिमालय आप देखिए कहां पर है, ये चार ऑप्शन दे रहे हैं, पीर पंजाल, पूर्वी काराकोरम, लद्दाख और ज़ांस्कर। तो जास्कर तो सबसे निचला हो जाएगा। सबसे पहले अपन कैंसिल करेंगे पीर पंजाल को, पीर पंजाल तो जो हो जाएगा बृहद हिमालय का हिस्सा हो जाएगा, ये नहीं होगा। अब इसमें काराकोरम पर आप के टू को देख पाते हैं, कहां देख पाते हैं? काराकोरम, चूंकि सबसे उत्तर में। अगर आप मैं कश्मीर का नक्शा कुछ इस तरीके से बना देता हूं, तो यहाँ पर जो आप काराकोरम देख पाते हैं, यहाँ पर आप K2 को देख पाएँगे, यहाँ पर ये K2 है और ये पाकिस्तान ने पीओके वाला जो इलाका। इसके बाद दूसरी सीरीज जो है लद्दाख है, तीसरी सीरीज जो है वो ज़ांस्कर है। ये है, ये क्या है, ये का, ये काराकोरम है, ये लद्दाख है और ये ज़ांस्कर है। ये तीन सीरीज आप ऐसी यहाँ पर देख पा रहे हैं, तीन सीरीज है। तो इस सीरीज पर आप K2 देख पाएँगे तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी। अब इसमें पूर्वी लगा है, पश्चिमी लगा है, हमको काराकोरम मिल गया और एक ही काराकोरम लिखा था तो अपन क्या चले गए, पूर्वी का, काराकोरम के साथ चले गए। तो option number B is the correct answer हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित शब्द किसके हैं? Uh, who said the following words, a flag is a necessary for all nation, millions have died for it. सभी राष्ट्रों के लिए झंडा अनिवार्य है क्योंकि लाखों लोगों ने इसके लिए जान दी है। सरोजिनी नायडू ने कहा है, महात्मा गांधी ने कहा है, भीखाजी कामा ने कहा है, जवाहरलाल नेहरू ने ये कहा है, महात्मा गांधी ने। किसने कहा है? महात्मा गांधी के द्वारा ये शब्द कहे गए हैं। अगला, फांसी पर चढ़ने से पहले किसने भारत को फिर से संगठित होने तक अपनी राख को बरकरार रखने, अपनी राख को बरकरार रखने और प्रशस्ति पत्र प्राप्त होने के बाद उन्हें सिंधु में फेंक देने की इच्छा व्यक्त की थी? भारत को फिर से संगठित होने, तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे ऊधम सिंह ने तो वो जनरल डायर की हत्या कर दी थी, ये वहीं पर खत्म हो जाते हैं, इनका वो बदला था। भगत सिंह जो है, भगत सिंह का कुछ और कहना था, भगत सिंह क्रांति के लिए थे और इनकी डेथ भी पहले हो जाती है, भारत पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हो पाता। सूरसेन जो है आप देखें चटगांव से संबंधित हैं, क्रांति वहाँ पर लाते हैं। तो ये नाथूराम गोडसे ने कहा था कि जब मुझे फांसी पर, चूँकि इन लोग को फांसी, ऊधम सिंह को, है ना, सूरसेन को, है ना, तो अगर आप देखें नाथूराम गोडसे जो है वो ये कहते हैं कि क्योंकि इनके सामने भारत का बंटवारा हो गया था, तो कहते हैं कि भारत को फिर से एकत्रित कर दे और हमारी अस्थियाँ कहाँ फेंके, सिंधु में फेंके। तो ये शब्द किसके थे? नाथूराम गोडसे के थे। नाथूराम गोडसे के शब्द देख पाते हैं। अगला, पंचायती राज संरचना में कितने स्तर हैं? तो पंचायती राज जो है इसकी शुरुआत होती है 2 अक्टूबर 1959 को। कहां से? राजस्थान के नागौर से। ये शुरुआत आप देख पाते हैं, राजस्थान के नागौर से इसकी शुरुआत आप देख पाते हैं। अब यहाँ पर ये पहले थ्री था कि कितना स्तर, अब यहाँ पर तीन स्तरीय पंचायती राज बनाई गई, कई सारी कमेटियाँ भी बनी है, बलवंत राय मेहता, अशोक राय, अशोक मेहता, ये कमेटियाँ भी बनी है। तीन स्तर हैं, ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और जिला पंचायत। कितने स्तर देख पाएँगे? तीन स्तर आप देख पाएँगे। Option number A is the correct answer आप देख पाएँगे, तीन स्तर आप देख पाएँगे। स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे ये बताना है, तो हमको पता ही है कौन है। राधाकृष्णन जो है वो पहले उपराष्ट्रपति, ये क्या है? पहले उपराष्ट्रपति है। राजेंद्र प्रसाद जी क्या है? पहले राष्ट्रपति हैं।
अगर आप रामनाथ कोविंद जी को देखें तो दूसरे व्यक्ति हैं जो दलित समुदाय से आएँगे, दूसरे एस सी या दलित समुदाय से बिलोंग करेंगे। और प्रणब मुखर्जी जो है, इनको प्रणब दा या कांग्रेस के संकट मोचक के नाम से भी जाना गया, ये भी भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। तो option number B is the correct answer आप देख पाएँगे, option number B is the correct answer. अगला, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मध्य प्रदेश के साथ सीमा नहीं बनाता है? गुजरात बिल्कुल टच करता है, उत्तर प्रदेश ऊपर से टच करता है, राजस्थान भी टच करता है, उड़ीसा टच नहीं करता। क्या है? उड़ीसा टच नहीं करता। छत्तीसगढ़ आ जाएगा तो छत्तीसगढ़ के बाद उड़ीसा आता है, उड़ीसा टच नहीं करता। Option number B is the correct answer. आप देखें, अगर छत्तीसगढ़ साथ में होता है, ये उड़ीसा की बाउंड्री अगर आप देख पा रहे हैं, ये उड़ीसा की बाउंड्री है, तो उड़ीसा टच नहीं करता, है ना, उड़ीसा टच नहीं करता, बाकी तो टच करते हैं। आप देख पाए ये एमपी है और ये छत्तीसगढ़, उड़ीसा छत्तीसगढ़ से टच करता है, ठीक है। अगला, थार रेगिस्तान जिसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहा जाता है, पहाड़ी के पश्चिम सिरे पर स्थित है। कौन सी पहाड़ी? तो रेगिस्तानी क्षेत्र में गुजरात से लेकर दिल्ली तक एक ही पहाड़ी जाती है। अब यहाँ पर आपको कई सारी मिली है, उद, उदगालाकल, अरावली, सेवाराय और जवादी। सेवाराय जवादी आपको कहां मिलेंगी? साउथ इंडिया में मिलेंगी। और थार का जो रेगिस्तान है वो कहां मिलेगा आपको? राजस्थान में, मतलब नॉर्थ इंडिया में मिलेगा। तो नॉर्थ इंडिया में जो पहाड़ी है राजस्थान, गुजरात से लेकर दिल्ली तक पूरे राजस्थान को क्रॉस करती है, वो है अरावली। तो option number B is the correct answer आप देख पाएँगे। Option number B is the correct answer आप देख पाएँगे। अगला, निम्न में से किसने गेटवे ऑफ इंडिया का प्रसिद्ध संरचना को डिजाइन किया था? जॉर्ज पंचम वगैरह जब भारत आ रहे थे उस टाइम की बातें हैं। और इसके डिजाइनर जो थे, चार ऑप्शन है, एडवर्ड लुटियंस, लुटियंस ने जो डिजाइन किया है वो लुटियन जोन्स दिल्ली में आप देख सकते हैं, जेम्स मिलर, जॉर्ज विटेट और अलेक्जेंडर थॉम्सन। तो ये जॉर्ज की ये डिजाइन किया है किसने? जॉर्ज विटेट ने। Option number C is the correct answer होगा। यह कथन बम और पिस्तौल क्रांति नहीं लाते, the quote bomb and pistol is not make a revolution. क्रांति की तलवार विचारों के पत्थर पर तेज होती है, किस स्वतंत्रता सेनानी से संबंधित है? विचारों के तलवारों पर तेज होती है, बाल गंगाधर तिलक ने कहा है, सुभाष चंद्र बोस ने कहा है, भगत सिंह ने कहा है, लाला लाजपत राय ने कहा है। तो ये शब्द जो है, अगर आ, आ, इसका सही जवाब है वो शब्द किसके हैं? भगत सिंह जी के शब्द हैं। हालाँकि बम भी इन्हें चलाया था लेकिन उस बम से किसी को नुकसान नहीं हुआ था। अगर आप देखें सॉन्डर्स हत्याकांड में भी ये शामिल थे, क्योंकि वो लाला लाजपत राय की हत्या का बदला लेना चाह रहे थे। तो इनने कहा था कि क्रांति जो है, क्रांति की तलवार विचारों के पत्थर से, विचारों के पत्थर पर तेज होगी, बम और पिस्तौल से नहीं होगा कुछ। तो option number C is the correct answer आप यहाँ पर देख पाएँगे। अगला, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल क्या है? भारत का जो मुख्य चुनाव आयुक्त, जो जिसको आप चीफ इलेक्शन कमीशन कहते हैं, उनका कार्यकाल कितना है? तो छह साल पैंसठ वर्ष, चार साल पैंसठ वर्ष, पाँच साल पैंसठ वर्ष, तीन साल पैंसठ। पहले तो ये तीन साल वाले काट दो, तीन साल चार साल वाले काट दो, ये तो होंगे ही नहीं। अब मामला फंसेगा आपका पाँच साल और छह साल। तो कार्यकाल यहाँ पर कितना रखा गया है? छह वर्ष और पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो। Option number A is the correct answer. छह वर्ष पैंसठ, मान लो आप पचास साल की उम्र बने तो छप्पन में आप रिटायर्ड हो जाएँगे। अगर आप बासठ की उम्र, बासठ साल की उम्र में बने हैं तो आप पैंसठ में रिटायर हो जाएँगे। तो ये जो पहले हो जाए, या तो छह साल का कार्यकाल पहले हो जाए या आपकी पैंसठ साल की उम्र पूरी हो जाए पहले, तो option number A is the correct answer आप यहाँ पर देख पाएँगे। विकास की महालनोबिस योजना को किस पंचवर्षीय योजना में स्वीकार किया गया? विकास की महालनोबिस योजना को किस पंचवर्षीय योजना में स्वीकार किया गया, इसके बारे में पूछा गया है आपसे। तीसरी, चौथी, पहली और दूसरी। तो अब देखिए यहाँ पर हम क्या देखेंगे, आप एक एक शॉर्ट ट्रिक में आपको बता देता हूँ, एच पी स्क्वायर जी। ये पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी जो पंचवर्षीय योजनाएँ हैं इनके मॉडल पर ये बात करती हैं। एच मतलब हेराल्ड डोमार की बात हो जाती है, ये पहली के लिए, पीपीसी महालनोबिस ये दूसरी और तीसरी के लिए, और गॉडगिल चौथी के लिए। तो महालनोबिस जो है, अगर आप महालनोबिस प्लान को देखते हैं तो सबसे पहले कहां पर लगाया गया? दूसरी के अंदर लगाया गया। सबसे पहले अगर अपन बात करें दूसरी के अंदर लगाया गया, तीसरी भी इससे अफेक्टेड थी लेकिन दूसरी एज इट इज, और फिर चौथी पर गॉडगिल आ गई। तो महालनोबिस योजना कौन सी हो जाएगी? दूसरी हो जाएगी। Option number D is the correct answer आप देख पाएंगे। ऑप्शन नंबर है ना, option number D is the correct answer आप देख पाएंगे। अगला, अगले की बात करें कि ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग को खालिस्तान कहा जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या N H twenty three, N H eleven, N H one और एन एच एट। सही जवाब एन एच वन है। कहानी सुन लीजिए इसकी क्या है। जो जिसको आप शेरशाह सूरी मार्ग कह रहे हैं, पहले उसको उत्तरापथ कहते थे। क्या कहते थे? उत्तरापथ। ये उत्तरापथ कहां से कहां तक जाएगा? ये उत्तरापथ जो है वो जाएगा तक्षशिला से लेकर नालंदा तक, तक्षशिला से लेकर कहां तक आपकी पाटलिपुत्र तक। इसी उत्तरापथ को सड़क ए आजम के नाम से शेरशाह सूरी ने तैयार करवाया, तो इसको शेरशाह सूरी मार्ग भी कहते हैं। थोड़ी और विस्तार करवा दिया, बंगाल से लेकर अटक तक, पाकिस्तान, बंगाल में कटक से लेकर और पाकिस्तान में अटक तक। डलहौजी ने इसको क्या करवा दिया? जीटी रोड का नाम दे दिया। और भारत सरकार ने इसको क्या दे दिया? एन एच वन का नाम दे दिया। क्या दे दिया? एन एच वन का नाम दे दिया। तो क्या हो जाएगा? एन एच वन है, एन एच वन है, ऑप्शन नंबर सी। ये कुछ इनकी कहानी है। ये आ, सड़क आजम जिसको उत्तरापथ कहते हैं, वही सड़क आजम, वही आ, क्या कहलाई, शेरशाह सूरी मार्ग कहलाई, वही जीटी रोड कहलाई, है ना, वही जीटी रोड का हिस्सा हो जाएगा। और इसको क्या कहते हैं? एन एच वन के नाम से भी जानते हैं।
अगला 2011 की जनगणना में भारत का कौन सा शहर सबसे छोटा है? तो दतिया, नागदा, बांसवाड़ा और कपूरथला। कौन सा छोटा है? कपूरथला जो है वो सबसे छोटा शहर निकल कर आया है है ना? कपूरथला जो है वो सबसे छोटा शहर निकल कर आया है। Hindustan socialist republic association HRA का गठन खालिस्तान में अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने के लिए किया था। देखिए दो संस्थाएं बनी, पहले बना एचआरए, फिर बना एचएसआरए। एचआरए 1924 में बनता है, 1925 में काकोरी कांड कर देते हैं, फिर इसके बाद एचएसआरए बनाया जाता है 1928 में। कब बनाया जाता है? 1928 में। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? 1928 इज द करेक्ट आंसर देख पाएंगे, 1928 इज द करेक्ट आंसर आप देख पाएंगे। अगला, असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? तो ये समाप्त होता है 5 फरवरी 1922 को। कब समाप्त हुआ? 5 फरवरी 1922 को, सॉरी 12 फरवरी, 12 फरवरी 1922 को। क्यों किया? अब इसके पीछे की घटना क्या है? तो 5 फरवरी को एक घटना घट गई, 5 फरवरी को एक घटना घट गई जिसको चोरा चोरी कांड कहते हैं। 5 फरवरी 1922 की घटना के बाद, चोरा चोरी कांड के बाद गांधी जी ने बारदोली से इस आंदोलन को बंद कर दिया था। 12 फरवरी से आंदोलन बंद हो जाता है। Option number C is the correct answer होगा इसका। भारत में पंचवर्षीय योजनाएं कब शुरू हुई? 1950 में हम आजाद हुए और 50 के बाद फिर ये पंचवर्षीय योजनाएं इक्यावन से चालू हो गई। फाइव ईयर प्लान जो है हमने सोवियत रूस से कॉन्सेप्ट यहां पर लिया था, सोवियत रूस से लिया था और 1951 से हमने क्या कर दिया, ये फाइव ईयर प्लान को बनाना चालू कर दिया। 12 पंचवर्षीय योजना आई है, उसके बाद फिर पंचवर्षीय योजना जो प्लानिंग कमीशन बनाता था उसकी जगह नीति आयोग ने ले ली है। तो option number B is the correct answer आप देखिए। अगला, निम्न में से किस देश या किस केंद्र शासित प्रदेश को अंशतः राज्य का दर्जा प्रदान है, जो जो आ, जिसको पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं है, मतलब जिस आ, जिस इनमें से जहां पर भी विधानसभा होगी और वो केंद्र शासित प्रदेश होगा। ये चारों यूटी हैं, पौंडीचेरी हो, दमनदीप हो, दादरा नगर हवेली हो, लक्षद्वीप हो, ये चारों क्या है, यूटी है, यूनियन टेरिटरी है। तो इनमें जहां पर भी विधानसभा होगी वो क्या होगा, अंशतः राज्य का दर्जा होगा। तो दो है अंशतः राज्य के दर्जे वाले, जिसको आप दिल्ली कहते हैं और पौंडीचेरी कहते हैं। यहां पर ऑप्शन में पौंडीचेरी दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आप यहां पर देख पाएंगे। पौंडीचेरी जो आप देखें इसमें चार जिले आप देखते हैं, पौंडीचेरी, यनम, कराईकल और माहे। तीन राज्यों में फैला हुआ है, है ना, तीन राज्यों में इसका विस्तार आप देख पाते हैं, एकमात्र राज्य जो तीन राज्यों में फैला हुआ है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है, यानी 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या सबसे कम है, और वो है, आप देख पाए वो, वो है हरियाणा के अंदर। कहां पर लिंगानुपात की सर्वाधिक समस्या आपको हरियाणा में देखने को मिलेगी, है ना, यहां पर आपको ये लिंगानुपात सबसे कम देखने को मिलेगा हरियाणा के अंदर।
कौन सी पर्यावरणीय घटना को कृत्रिम रसायन क्लोरोफार्बन क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन से जोड़ा गया, जिसको सीएफसीज कहते हैं। क्या कहते हैं? सीएफसीज कहलाता है। हाँ, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सीएफसीज बहुत ज्यादा नुकसान करते हैं ओजोन क्षय में, है ना। ये कह रहे हैं कि विद्युत चुंबकीय व्यक्ति व्यतिकरण वो नहीं होगा, ज्वारीय प्रवाह में, लहरों के प्रसार में, ओजोन क्षय में सीएफसी पॉलिथीन भी आप जलाएंगे, थर्मोकोल आप जलाएंगे तो सीएफसी निकलते हैं और ये ओजोन को नष्ट करते हैं। ओजोन डिप्लेशन जो होता है उसमें बहुत ज्यादा नुकसान करते हैं। Option number C is the correct answer आप देख पाएंगे। अगला, महात्मा गांधी के द्वारा सत्याग्रह का आंदोलन निम्न क्रम में किया गया। अब मैंने क्या क्या किए हैं? दांडी मार्च, रॉलेट एक्ट, चंपारण, खेड़ा, ये कुछ आपको दिए गए हैं। तो सबसे पहले गांधी जी करेंगे चंपारण 1917 में। चंपारण के बाद गांधी जी जाएंगे खेड़ा 1918 में। खेड़ा के बाद आ जाएगा रॉलेट एक्ट 1919 में, और उसके बाद हो जाएगा दांडी मार्च। और असहयोग आंदोलन की शुरुआत हो जाएगी। उसके बाद हो जाएगा दांडी मार्च और असहयोग आंदोलन, है ना, आ, नहीं दांडी मार्च तो नमक, दांडी मार्च नहीं होगा। इसके बाद क्या जाएगा? असहयोग आंदोलन। इसके बाद क्या जाएगा? असहयोग आंदोलन। फिर दांडी मार्च थोड़ा लेट आएगा, दांडी मार्च और बाद में आएगा। जब सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट होगा तब दांडी मार्च की आप बात करेंगे, तब दांडी मार्च की आप बात करेंगे। रॉलेट एक्ट आएगा तो यहीं पर वो खिलाफत आ जाएगा, खिलाफत के साथ असहयोग आ जाएगा, है ना, असहयोग की बातें यहाँ पर करना स्टार्ट हो जाएंगी। फिर उसके बाद फिर दोबारा से गांधी जी क्या करेंगे, एक नमक को साथ में लेकर और नमक आ, कानून का उल्लंघन करेंगे, दांडी मार्च करेंगे और सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले किया चंपारण, चंपारण के बाद दूसरे नंबर पर आया खेड़ा, तीसरे नंबर पर आया रॉलेट एक्ट, दांडी मार्च उसके बाद आएगा। इनने दांडी मार्च, अब रॉलेट एक्ट का ही तो विरोध हुआ था, गांधी जी ने हड़ताल कर दी थी, अमृतसर में जलियांवाला बाग कांड हो जाएगा 1919 में। और उसके बाद गांधी जी क्या करेंगे, उसके बाद गांधी जी क्या करेंगे, अब लाएंगे असहयोग आंदोलन, और असहयोग आंदोलन के बाद लाएंगे वो दांडी मार्च, तो और बाद जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number C is the correct answer आप देख पाएंगे। चंपारण आएगा, फिर खेड़ा आएगा, रॉलेट एक्ट आएगा और दांडी मार्च, है ना। तो ये सही क्रम हो जाएगा अगर हम ईयर वाइज जमाते हैं तो। भारतीय राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? सरोजिनी नायडू, अरुणा आसफ अली, विजय लक्ष्मी पंडित और कृष्णा हेटिंग हटे सिंह।
तो सरोजिनी नायडू है और बने कहाँ की थी? उत्तर प्रदेश की बनी थी। कहाँ की बनी थी? उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू। तो option number A is the correct answer आप देख पाए। विजय लक्ष्मी पंडित जो है वो यूएनओ में हमारी दूत बनती हैं। जवाहरलाल नेहरू जी की जो है वो बहन है, उनकी नेहरू जी जो पंडित नेहरू है उनकी ये क्या है, सिस्टर है, उनकी बहन है। ये जाकर यूएनओ में भारत को रिप्रेजेंट करती है, भारत की स्थायी सदस्य बनती है, भारत की तरफ से स्थायी सदस्य बनती है, स्थायी मेंबर बनती है वहां पर जाकर। तो इसका तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number A is the correct answer आप देख पाएंगे। अगला, किस पार्टी की सरकार ने 1978 में दूसरे पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन की घोषणा की थी? Bharatiya Rashtriya Congress, Bharatiya Janata party, Janata party, United Democratic party. तो किसने की थी? जनता पार्टी ने की थी। और इसके बाद आप देखेंगे इसको भुनाया किसने था? बीपी सिंह ने भुनाया था। और जिसको आप मंडल का कमंडल कहते हैं, मंडल कमीशन जो बनेगा आगे जाकर, तो ये घोषणा जो है वो जनता पार्टी ने की थी। किसने की थी? जनता पार्टी ने 1978 में की थी। जनता पार्टी ने 1978 में की थी। जनता पार्टी ने 1978 में की थी। इसके आगे की जो चर्चा है वो सवाल जो आप देखेंगे वो सारे इकोनॉमी के सवाल होने वाले हैं और उनकी चर्चा आपके साथ करेंगे प्रशांत सर।
चलिए, तो ये आपने अंकुर सर के सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे उनके बारे में बात की है। अब हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स से संबंधित जो भी हमारा एक क्वेश्चन है और जो प्रीवियस ईयर हैं और जिनके आने की संभावना ज़्यादा है, वैसे क्वेश्चन के बारे में हम एक एक करके बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 बोल रहा है who among the following was not a governor of Reserve Bank of India. निम्न में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर नहीं रहे हैं? अब देखिए ऑप्शन देखिए, इसमें आपको लिस्ट मैंने दी हुई है, अगर आपको वो लिस्ट पता होती तो आप डायरेक्ट बता देते कि सर मनमोहन सिंह तो थे गवर्नर, हमको पता है बहुत अच्छे तरीके से, मनमोहन सिंह जो हैं वो गवर्नर थे। उर्जित पटेल के बारे में भी हम जानते हैं और रघुराम राजन के बारे में भी जानते हैं। सुनील अरोड़ा जो हैं वो आरबीआई के गवर्नर नहीं रहे हैं। तो याद रखिए कि इसमें राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, सुनील अरोड़ा हो जाएगा। अब क्वेश्चन उठता है कि क्या बोल रहा है कि गवर्नर नहीं थे इसलिए सुनील अरोड़ा, लेकिन तीन जो हैं वो तो गवर्नर थे ना, तो उनके बारे में देख लेते हैं कि उनका कार्यकाल कब से कब तक था। मनमोहन सिंह की अगर हम बात करते हैं, मनमोहन सिंह एक ऐसा नाम जिसने 1990s के दौर में भारतीय अर्थव्यवस्था को पटरी उतरी हुई पटरी से उतरी हुई अर्थव्यवस्था को उन्होंने पटरी पर लाने का काम किया था और ओपन डोर पॉलिसी जैसी चीजों का क्रेडिट जो है वो मनमोहन सिंह और नरसिम्हा राव को ही जाता है। तो यहाँ पर याद रखिए कि इन्होंने ही क्या किया है, 1990s के दौर में इकोनॉमी को बूस्टअप करने के लिए अपने तरीके से काम जो है वो किए थे। मनमोहन सिंह की बात करें तो सितंबर 1982 से लेके और 1985 तक, है ना, तो मनमोहन सिंह जो थे वो सितंबर 1982 से जनवरी 1985 तक सितंबर 1982 से जनवरी 1985 तक क्या थे? ये आरबीआई के गवर्नर थे। उसके बाद बात आती है किसकी? रघुराम राजन की। रघुराम राजन की बात करें तो सितंबर 2013 से सितंबर 2016, रघुराम राजन सितंबर 2013 से सितंबर 2016। क्वेश्चन उठता है कि सर उर्जित पटेल का नाम क्यों नहीं लिए? तो इसलिए नहीं क्योंकि मैं सीरियल से आपको बता रहा था। तो रघुराम राजन जो है वो सितंबर 2013 से सितंबर 2016 तक, इनके तुरंत बाद उर्जित पटेल आए सितंबर 2016 से दिसंबर 2018 तक। उर्जित पटेल जहां पे ये खत्म किए थे वहीं सितंबर 2016 दिसंबर 2018, राइट। और फिर आते हैं जो करंट गवर्नर हैं शक्ति कांत दास जी, कब से? तो दिसंबर 2018 से प्रेजेंट, राइट। तो अगर आपसे ये पूछता है कि सर इसमें से कौन नहीं है, तो आपको अगर लिस्ट पता होगी तभी आप आंसर दे पाएंगे, तो लिस्ट को याद रखिए। बात समझ में आ रही है? चलिए, सुनील अरोड़ा नहीं थे। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। In India monetary policy is formed by. देखिए मैंने आपको दो चीजें बताई हैं कि भारत की अगर हम बात करते हैं, इंडिया की अगर हम बात करते हैं, तो इंडिया में जो पॉलिसी है वो दो मेन पॉलिसी बनती है। एक पॉलिसी बनती है जिसमें से लिक्विडिटी को रेगुलेट करने का काम किया जाता है, जिसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी, और ये मॉनेटरी पॉलिसी को बनाने का काम करती है आरबीआई, ठीक, जो आपका क्वेश्चन पूछ रहा है। और दूसरी इंपॉर्टेंट पॉलिसी बनती है जिसको बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी, और फिस्कल पॉलिसी को बनाने का काम जो है वो करता है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट में अगर हम बात करें तो फाइनेंस मिनिस्टर। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर बोल रहा है कि भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई जाती है? याद रखिए वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा बनाई जाती है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 जो है वो क्या बोल रहा है? नोट तो आप सभी लोगों ने देखा है, आप अपने जेब से नोट निकालिए और उसके पीछे अगर आप देखेंगे तो आपको इस तरीके की <coughs> एक इमेज जो है वो आपको देखने को मिलेंगी, उनको याद कर लीजिए, वहां से भी क्वेश्चन आते हैं। <coughs> अब देखिए, Rani ki Vav motif is present on which of the following currency note. निम्न में से किस मूल्य वर्ग के नोट पर रानी की वाव की तस्वीर है? ठीक है, तो याद रखिए कि हंड्रेड रुपीज के नोट पर क्या है? रानी की वाव की तस्वीर।
बात समझ में आ रही है? हंड्रेड रुपए के नोट पर क्या है? रानी की वाव है, ठीक है। अब बात आती है सर कुछ और भी नोट देख लें, तो दस रुपए के नोट पर कोणार्क का सूर्य मंदिर है, बीस रुपए के नोट पर एलोरा की गुफाएँ, दस रुपए के नोट पर कोणार्क सूर्य मंदिर है और बीस रुपए के नोट पर एलोरा गुफाएँ। बात समझ में आ रही है? अब बचता है हमारे पास में पचास, दो सौ और उसके ऊपर के, तो पचास रुपए के नोट पर हम्पी मंदिर है, दो सौ रुपए के नोट पर सांची स्तूप है। याद रखिएगा ये सब, हम्पी मंदिर, ये है सांची स्तूप, ठीक है। अब बचा पाँच सौ और दो हजार। पाँच सौ रुपए के नोट पर लाल किला है और जो दो हजार का नोट था उस पर मंगलयान है। तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछता है कि रानी की वाव कहाँ है तो आप बोलिए सर हंड्रेड रुपीज के नोट पर। तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, वो हंड्रेड रुपीज का नोट हो जाएगा। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन बोल रहा है who decided repo rate, reverse repo rate and bank rate. देखिए तीनों में क्या फर्क है और ये किसके टूल हैं, तो ये तीनों टूल हैं किसके, मॉनेटरी पॉलिसी के। बात समझ में आ रही है, किसके टूल हैं, मॉनेटरी पॉलिसी के। और मॉनेटरी पॉलिसी कौन बनाता है, बनाती है आरबीआई। तो इसका मतलब ये है कि इसको डिसाइड कौन करेगा, आरबीआई डिसाइड करेगी। तो राइट आंसर तो आरबीआई हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि ये होते क्या हैं। रेपो रेट की अगर हम बात करते हैं तो रेपो रेट का मतलब होता है कि जब लेस देन वन ईयर पर, एक साल से कम ड्यूरेशन पर आरबीआई बैंकों को क्या करती है, लोन देती है और बैंक उसके बदले क्या करते हैं, इंटरेस्ट देते हैं। तो ये जो बैंक उसके बदले क्या करते हैं, इंटरेस्ट देते हैं। तो ये जो इंटरेस्ट होता है जो लेस देन वन ईयर के लिए दिया जाता है बैंक के द्वारा आरबीआई को, वहाँ पर हम बोलते हैं कि कौन सा रेट है, ये रेपो रेट। बात समझ में आ गई। बात आती है रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। तो रिवर्स रेपो रेट का मतलब होता है इसका उल्टा, लेकिन एक चीज तो सेम रहेगी कि भाई ये लेस देन वन ईयर पर रहेगा। बात समझ में आ रही है। तो यहां बोलते हैं कि आरबीआई जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर बैंक से लोन लेती है और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर वो लोन लेती है उसी को हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर आरबीआई भी बैंक से लोन लेती है क्या? बिल्कुल। क्लास जब हम ले रहे थे मॉनेटरी पॉलिसी में पढ़ा रहा था, तब मैंने आपको ये चीजें समझाई हुई हैं, ठीक है, कि क्या लॉजिक होता है, तो वो जाकर देखिए आपको चीजें क्लियर होंगी। तीसरा इसमें बोल रहा है बैंक रेट। तो रेपो रेट और बैंक रेट में एक बेसिक सा डिफरेंस की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर लेस देन वन ईयर की बात होती है, यहां पर एक साल से ज्यादा ड्यूरेशन, मतलब कि मोर देन वन ईयर। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिए कि आरबीआई जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर बैंक्स को लोन देती है और कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए, तो एक साल से ज्यादा के लिए, वही रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कहलाता है? बैंक रेट कहलाता है। क्लियर है? और इन सबको डिसाइड करने का काम जो है वो कौन करता है? वो करती है आरबीआई। बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर 28 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 बोल रहा है which index is used by RBI to decide repo rate and measure inflation. मुद्रास्फीति की गणना के लिए आरबीआई जो है और रेपो रेट के निर्धारण के लिए किस इंडेक्स का प्रयोग करती है? तो इंडिया की अगर हम बात करें तो इन्फ्लेशन के कैलकुलेशन के लिए अगर देखेंगे आप तो दो इंडेक्स काम करते हैं कैलकुलेशन ऑफ इन्फ्लेशन। यहां पर अगर आप देखेंगे तो दो इंडेक्स काम करते हैं, एक काम करता है डब्ल्यूपीआई जिसको बोलते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स, एक काम करता है सीपीआई जिसको बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। दोनों में बास्केट सिस्टम का प्रयोग होता है, एक के तीन भाग होते हैं, एक के छह भाग होते हैं। बात समझ में आ रही है? इनमें कुछ प्रोडक्ट रखे जाते हैं और उन्हीं प्रोडक्ट के बेसिस पर कैलकुलेशन होता है। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है उसी के आधार पर हम कैलकुलेशन करते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि अगर आपसे ये पूछ ले कि सर मेन इंडेक्स क्या है इन्फ्लेशन का और आरबीआई का मेन जो बेस है जिस पर आधारित होकर वो अपनी मौद्रिक नीति बनाती है वो कौन सा इंडेक्स है, तो मेन इंडेक्स के तौर पर पहले तो डब्ल्यूपीआई था, लेकिन अब 2012 के बाद से उर्जित पटेल कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद से सीपीआई को मेन इंडेक्स बना दिया गया। लेकिन यहां पर बोल रहा है कि सर रेपो दर का निर्धारण किसके द्वारा और मुद्रास्फीति को मापने के लिए, मापा तो दोनों के द्वारा जाता है, लेकिन मेन जो है वो यहां पर आप देखेंगे तो डब्ल्यूपीआई, इसलिए इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, डब्ल्यूपीआई हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? क्वेश्चन नंबर 29 की अगर बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 बोल रहा है which of the following monetary policy tool. देखिए मॉनेटरी पॉलिसी टूल अगर आपको पता होगा डायरेक्टली आप बता देंगे, is used by RBI to control inflation. इसमें से मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए किस मौद्रिक उपनीति उपकरण का प्रयोग किया जाएगा। अब मौद्रिक नीति उपकरण की अगर मैं बात करूं, मॉनेटरी पॉलिसी की अगर मैं बात करूं तो बहुत शॉर्ट में मैं आपको चार्ट बताता हूं। मॉनेटरी पॉलिसी में अगर आप देखेंगे तो दो तरीके के टूल हैं, एक है ट्रेडिशनल और एक है नॉन ट्रेडिशनल। ये सब आपने पढ़ा हुआ है, राइट। ट्रेडिशनल की बात करते हैं तो इसमें दो प्रकार के होते हैं, एक होता है क्वांटिटेटिव और एक होता है क्वालिटेटिव।
इधर जब आप देखते हैं तो आपको तीन चीजें दिखाई देती हैं। एक दिखाई देता है, काफी इंटरेस्टिंग नाम है, हेलीकॉप्टर ड्रॉप, या फिर इसी को हेलीकॉप्टर मनी भी कहते हैं। फिर दिखाई देता है हेलीकॉप्टर हूवर, और फिर दिखाई देता है नेगेटिव इंटरेस्ट रेट, ठीक। और इधर आपको दिखाई देता है CRR, SLR, bank rate, repo rate, reverse repo rate, MSF, open market operation. इधर आपको दिखाई देता है moral suasion, direct action, credit rationing और मार्जिन रिक्वायरमेंट। तो आरबीआई जब अपना मॉनेटरी पॉलिसी देखती है तो वो ये बताती है कि भाई हमारे पास इतने टूल हैं, इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए हम इतने टूल का यूज करते हैं। अब यहाँ पर देखिए तो राजकोषीय कर्षण, फिस्कल ड्रैग जैसा कोई टूल है ही नहीं, ये गलत हो गया। और राजकोषीय वर्ड आ गया तो वो तो फिस्कल का पार्ट हो गया ना, तो वैसे यहाँ नहीं आएगा। उसके बाद हम देखें तो मितव्ययी उपाय, ये भी कुछ ऐसा है नहीं। रेपो रेट जो है वो यहाँ पर आपको मिल रहा है, ये टूल है आरबीआई का। और फिस्कल बूस्ट जो ऐसा कुछ होता नहीं है। बात समझ में आ रही है? मतलब फिस्कल बूस्ट तो होता है लेकिन मॉनेटरी पॉलिसी में कुछ नहीं होता। बात समझ में आ रही है? तो अगर ये चार्ट आपको याद रहेगा, जो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, एक एक वर्ड हमने समझा हुआ है, ये जब याद रहेगा तो आपको ऐसे क्वेश्चन जो है वो उंगलियों में बन जाएंगे। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो इसका राइट आंसर जो है वो रेपो रेट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं, if RBI increases repo rate, RBI जो है वो क्या कर रही है, रेपो रेट में इंक्रीमेंट कर रही है। और रेपो रेट कौन सा रेट होता है, एक साल से कम ड्यूरेशन पर बैंक जो आरबीआई से लोन लेते हैं। अब यहां पर आप देखिए होता क्या है, आरबीआई ने क्या किया, लोन दिया किसको, बैंक को, और बैंक ने लोन दिया किसको, कस्टमर को, राइट। कस्टमर बैंक को इंटरेस्ट देगा और बैंक आरबीआई को इंटरेस्ट देगा, ये लोन देगा, ये लोन देगा। अब यहां पर क्या बोल रहा है कि आरबीआई ने रेट ऑफ रेपो रेट जो है वो बढ़ा दिया, मतलब कि बैंक को आरबीआई से लोन लेना क्या हो गया, महंगा हो गया। अब जब बैंक को आरबीआई से लोन लेना महंगा हो जाएगा तो बैंक क्या करेगा, कस्टमर को महंगा लोन देगा। अब कस्टमर को जब महंगा लोन मिलेगा तो थ्योरी ऑफ इलास्टिसिटी के आधार पर जैसे ही चीजों के प्राइस बढ़ते हैं वैसे ही उसकी डिमांड क्या हो जाती है, उसकी डिमांड में डिक्रीमेंट हो जाता है। तो यहां पर कस्टमर क्या करेगा, डिमांड कम करेगा, लोन कम लेगा, पैसा मार्केट में कम पहुंचेगा। अब जब पैसा मार्केट में कम पहुंचेगा तो उससे फिर से डिमांड में डिक्रीमेंट होगा, और डिमांड जब डिक्रीज होगी तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। तो जब भी इन्फ्लेशन आता है आप याद रखेंगे रेट बढ़ेंगे, और रेट के बढ़ने से इन्फ्लेशन या महंगाई जो है वो क्या हो जाएगी, वो डिक्रीज हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा कि रेपो रेट में अगर वृद्धि होगी तो वहां पर अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन की दर में कटौती देखने को मिलेगी। मुद्रास्फीति जो है वो धीरे धीरे रिड्यूस होती आपको नजर आएगी। तो इसका राइट आंसर जो है वो इन्फ्लेशन विल रिड्यूस हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो ये हमारे कुछ क्वेश्चन थे आपके लिए। AEC plus लेकर आ रहा है सिविल और मैकेनिकल के लिए खासतौर पर क्रैश कोर्स। और इस क्रैश कोर्स की खासियत यह है कि आपको आ, कोर्स के साथ में ही फ्री में टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। टेस्ट सीरीज का अलग से आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार से कोई भी चार्जेस नहीं देना अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हैं तो। बात समझ में आ रही है? आप इसको ज्वाइन करिए, इसको देखिए, पढ़ाई करिए और अपनी पढ़ाई को टेस्ट सीरीज वगैरह के माध्यम से कॉन्सेप्ट को समझकर और ज़्यादा शार्प करिए। बाकी आप पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.